Hello everyone, I am your science teacher and our YouTube channel is U V S Classes. आज हम पढ़ने वाले हैं class six chapter number 3 and our chapter name is fibre to fabric. आज हम इसका पार्ट सेकेंड करने वाले हैं। फर्स्ट पार्ट में हमने डिफाइंस कर लिए थे एंड रिमेनिंग डिफाइंस आज हम करने वाले हैं and question answers back exercise भी हम आज करने वाले हैं। तो आइए सबसे पहले हम पढ़ते हैं Jute. Jute क्या होता है? Jute एक Fibre होता है एंड Jute किस चीज़ से मिलता है हमें? तो Jute का क्या होता है? प्लांट होता है। Jute को हम गोल्डन Fibre भी बोलते हैं। हमारे इंडिया में Jute मेनली कहाँ उगता है? तो वेस्ट बंगाल, बिहार और असम में होता है। एंड ये कब कल्टीवेट होता है? So during the rainy season, ये रेनी सीजन में होता है। चलिए अब हम थोड़ा सा पढ़ लेते हैं इसे। Jute fibres is obtained from the stem of the jute plant. It is cultivated during the rainy season. In India, jute is mainly grown in West Bengal, Bihar and Assam. Jute is also called golden fibres. Jute को हम गोल्डन Fibre भी बोलते हैं। आइए आगे चलते हैं। अब हम spinning cotton yarn means spinning जो होती है ये क्या होती है? एक प्रोसेस होती है। इस प्रोसेस में क्या होता है, जो हमें कॉटन या वूल मिलता है प्लांट से, उसे ट्विस्ट करके एक धागे नुमा बनाया जाता है। इस प्रोसेस में कौन सी डिवाइस यूज आती है? चरखा, जो आपने सुना होगा, महात्मा गांधी जी भी चरखा चलाते थे। एंड वो क्या चाहते थे कि इससे जो मधुर संगीत निकलता है, जो इसकी आवाज़ रहती है, वो हर एक घर में हो। ओके, तो इसमें क्या लिखा हुआ है? The process of making yarn from fibres is called spinning. In this process fibres from a mass of cotton wool are drawn out and twisted. This brings the fibers together to form a yarn. A simple device is used for spinning is a charkha. चलिए अब हम आगे चलते हैं। आगे हमारा यार्न टू Fabric. अभी हमने देखा कि फाइबर्स से यार्न कैसे बनता है। अब हम देखेंगे यार्न से Fabric कैसे बनता है। यार्न से Fabric बनाने की एक प्रोसेस होती है जिसे हम क्या बोलते हैं? weaving. weaving मीन्स क्या होता है? बुनना। The process of arranging two sets are sorry of yarn together to make a fabric is called weaving. Means आपने देखा ही होगा कभी कि जैसे हमारे घर में जो चटाई बिछाई जाती है उसमें एक ही Fibre, उसमें एक ही यार्न नहीं होता है, पूरा क्या होता है, बहुत सारे होते हैं। तो ऐसे ही उसी को क्या बोलते हैं, weaving बोलते हैं। The process of arranging two sets means ये टू सेट में होते हैं या उससे ज़्यादा सेट्स में होते हैं। देखिए अभी हमने पढ़ा कि टू सेट्स में या फिर उससे ज़्यादा सेट में Fabric बनता है यार्न से। अब हम पढ़ेंगे सिंगल से कैसे बनता है, उसको हम क्या बोलते हैं, knitting. उस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, knitting. उसका मतलब क्या होता है, बुनना। जैसे आपने देखा ही होगा कि एक उनके, उनका धागा रहता है, उस एक से ही वो पूरा ऐसा हमारा Fabric बना, बनाते हैं। अक्सर आपने मम्मियाँ को या फिर नानी वगैरह को देखा ही होगा बनाते हुए स्वेटर्स, मोजे, इससे सारी चीज़ें बनती है। और single yarn to use to make a piece of fabric. आइए आए, अब हमारा ये चैप्टर कंप्लीट हो चुका है। अब हम इसके क्वेश्चन आंसर्स एंड बैक exercise पढ़ेंगे। आइए देखते हैं हमारा फर्स्ट क्वेश्चन क्या है। फर्स्ट क्या है हमारा, classify the following fibres as natural और सिंथेटिक। मीन्स नेचुरल फाइबर्स और सिंथेटिक Fibre को हमें अलग-अलग करना है। नेचुरल Fibre क्या होते हैं हमने चैप्टर में करा था, जो हमें नेचुरल तरीके से प्राप्त होते हैं, जैसे जो हमें प्लांट से, एनिमल से, इंसेक्ट से, इनसे मिलते हैं, वो नेचुरल Fibre होते हैं। एंड सिंथेटिक Fibre क्या होते हैं, जो मैन मेड होते हैं। ठीक है, सो वूल, वूल हमें शीप से मिलता है। कॉटन, कॉटन हमें किस चीज़ से मिलता है, कॉटन का प्लांट होता है। सिल्क, सिल्क हमें सिल्क वॉर्म से मिलता है। Jute, Jute का भी प्लांट होता है। हमने ये सारे चैप्टर में करा है। देखिए अब हम आते हैं synthetic fibre, nylon and polyester. चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं हमारे सेकंड क्वेश्चन की तरफ। सेकंड क्वेश्चन क्या है हमारा, true and false. State whether the following statements are true और false. Yarn is made from fibres. Yarn जो रहता है वो फाइबर्स से बनता है, ट्रू। स्पिनिंग जो प्रोसेस रहती है वो Fibre बनाने की प्रोसेस रहती है, नो। थर्ड है हमारा jute is outer covering of coconut. Jute जो रहता है वो कोकोनट का बाहर का कवर टाइप रहता है, नो। Jute का प्लांट होता है। The process of removing seeds from cotton is called ginning.
जो सीड को रिमूव करने की प्रोसेस रहती है कॉटन के, वो गिनिंग होती है। यस, हमने पढ़ा ही था। देखिए आगे चलते हैं अब हम weaving of yarn make a piece of fabric. जो weaving रहती है वो प्रोसेस किस चीज़ की रहती है? Fabric बनाने की रहती है यार्न से, ट्रू रहती है। Silk fibres is obtained from the stem of a plant. Silk fibre जो रहता है वो क्या प्लांट से होता है? नो, सिल्क तो हमें सिल्क वॉर्म से मिलता है, उसका ही Fabric बनता है। चलिए आइए अब हम आगे बढ़ते हैं हमारा filling the blanks. Filling the blanks क्या है? Plant fibres are obtained from, plant से हमें दो चीज़ें बतानी जो हमें प्लांट से मिलती है। सो हमने क्या लिखा है? कॉटन एंड Jute, है ना, हमने अभी पढ़ा ही था आगे। सेकेंड है हमारा एनिमल्स फाइबर। एनिमल्स से हमें सिल्क एंड वुल, सिल्क हमें सिल्क वॉर्म से और वुल हमें शीप से मिलता है। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं फोर्थ नंबर। फोर्थ नंबर क्या है हमारा? From which part of plant cotton and jute are obtained. So cotton जो रहता है from fruit of cotton plant, जैसे आपने देखा ही होगा कि जो रुई का पेड़ रहता है उसमें से छोटे-छोटे पौधे टाइप आते हैं, उसमें से हरे कलर का, फिर उसमें से रुई निकलती, कॉटन निकलते। और Jute जो रहता है from stem of jute plant, जो हमने आगे देखा था डायग्राम में कि जो Jute का पेड़ रहता है, प्लांट रहता है, उसके स्टेम में जो रहता है उससे हमें Jute मिलता है। चलिए आइए आगे चलते हैं। अब हम फाइव नंबर है हमारा, name two items that are made from coconut fibre. हमें दो के ऐसे नाम बताने हैं जो कोकोनट Fibre होते हैं। So bags and rope. Rope means क्या होता है? रस्सी, और बैग, बैग तो आपको सबको पता ही है। चलिए आगे चलते हैं। अब हम सिक्स्थ नंबर, सिक्स्थ नंबर क्या है हमारा? Explain the process of making yarn from fibre. जो Fibre से यार्न बनाने की प्रोसेस रहती है उसे हम क्या बोलते हैं? तो उसे हम स्पिनिंग बोलते हैं। आपको कुछ नहीं करना है, हमने आगे पढ़ ही रखा है चैप्टर में। सो स्पिनिंग की पूरी आपको डेफिनेशन इस आंसर में लिखना है। The process of making yarn from fibre is called spinning. इस प्रोसेस में क्या होता है, मैंने आपको बताया ही था कि जो कॉटन के वूल के जो, अ, रहते हैं फाइबर्स, उसे ट्विस्ट करके धागे नुमा बनाया जाता है, मीन्स उससे यार्न बनाया जाता है। और इसमें क्या यूज आता है? चरखा, ठीक है। The process of making yarn from fibre is called spinning. Is Sorry, in this process fibers from a mass of cotton were drawn out and twisted. This brings the fibers together to form a yarn. देखिए अब जो हमारा ये थर्ड चैप्टर है ये कंप्लीट हो चुका है। आई होप आपको ये अच्छे से समझ में आ गया होगा। Thank you.